Principles of Systematics module 199, Chordates, Invertebrates and Vertebrates. इस मॉड्यूल के अंदर हम देखेंगे कि Chordates, Invertebrates और Vertebrates के अंदर बेसिक डिफरेंस क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि Chordates क्या हैं। Chordates ऐसे एनिमल्स हैं जिनके अंदर नोटोकॉर्ड मौजूद है, जिनके अंदर ये dorsal hollow tubular nerve cord मौजूद है, जिनके अंदर फेरेंजियल स्लिट्स मौजूद हैं, जिनके अंदर थायराइड ग्लैंड मौजूद है और जिनके अंदर पोस्ट एनल टेल मौजूद है। अगर एक एनिमल इन पांच करैक्टर्स का हामिल है, जिसके अंदर ये पांच करैक्टरिस्टिक्स हैं, तो ऐसा एनिमल एक कॉर्डेट एनिमल कहलाता है। यानी उसके अंदर नोटोकॉर्ड होना चाहिए जो कि एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर है। इसी तरीके से उनका जो नर्वस सिस्टम है वो डॉर्सल होना चाहिए। जैसे ह्यूमंस की अगर हम बात करें तो ह्यूमन का जो नर्वस सिस्टम है वो डॉर्सल साइड पे है। अगर हम Invertebrates की बात करें तो Invertebrates क्योंकि Chordates नहीं है, उनका जो नर्वस सिस्टम है वो वेंट्रल साइड के ऊपर है। इसी तरीके से जो फेरेंजियल स्लिट्स, ये जो कॉर्डेट एनिमल होते हैं लाइफ की किसी स्टेज के अंदर इनके अंदर फेरेंजियल स्लिट्स जरूर बनती हैं, बाद में ये डिफरेंट स्ट्रक्चर्स के अंदर तब्दील हो जाती हैं। इसी तरीके से थायराइड ग्लैंड या एंडोस्टाइल Chordates के अंदर मौजूद है और इसी तरीके से पोस्ट एनल टेल ये कॉर्डेट का एक खास करेक्टर है। इसी तरीके से अगर हम Invertebrates की बात करें तो Invertebrates क्या हैं? Invertebrates are the animals with no vertebral column or backbone, यानी इनके अंदर बैकबोन या रीढ़ की हड्डी नहीं होती। ये जो एनिमल्स हैं, invertebrate comprise approximately 97% of the animal kingdom, यानी जितने भी एनिमल्स हैं इनके अंदर अगर हम इनवर्टिब्रेट का जो नंबर है उसकी परसेंटेज निकालें तो 97% है। इसका मतलब है कि जो इनवर्टिब्रेट की तादाद है वो वर्टिब्रेट के मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा है। जो वर्टिब्रेट हैं ये एडवांस एनिमल्स हैं, इनकी तादाद कम है। उसके बाद most of them are soft bodied and do not develop rigid internal skeleton. आमतौर पर ये सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स हैं और इनकी बॉडी के अंदर कोई हार्ड स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, कोई बोनी स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। लेकिन many invertebrate do however possess hard exoskeleton to protect their bodies from their environment. जैसे कि हम आर्थ्रोपोड्स की बात करें तो आर्थ्रोपोड की जो बॉडी है उसके बाहर एक्सोस्केलेटन मौजूद होता है। ये एक्सोस्केलेटन इनकी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है against the harm of environment. Although कि इनकी बॉडी के अंदर कोई हार्ड बोनी स्ट्रक्चर नहीं है, लेकिन इनकी बॉडी के अंदर जो एक एक्सटर्नल कवर मौजूद है जिसको हम एक्सोस्केलेटन कहते हैं। उसके बाद जो Invertebrates हैं, Invertebrates की एग्जांपल्स की अगर हम बात करें तो इसके अंदर स्नेल शामिल है, स्पॉन्जेस शामिल हैं, earthworm, cichlids, sea star, centipede, butterflies, spiders और जेलीफिश। इनवर्टिब्रेट के जो फाइलम्स हैं इनके अंदर प्रोटोजोन्स आते हैं, इनके अंदर स्पॉन्जेस आते हैं, इनके अंदर सिलेंट्रेट्स आते हैं, इनके अंदर प्लेटीहेलमिन्थीज आते हैं, इनके अंदर नीमाटोड्स आते हैं, इनके अंदर मोलस्क आते हैं, इनके अंदर आर्थ्रोपोडा आते हैं और इनका जो लास्ट फाइलम है वो इकाइनोडर्म्स है। इकाइनोडर्म्स तक जो एनिमल फाइलम है ये इनवर्टिब्रेट के अंदर शामिल है। उसके बाद अगर हम Vertebrates की बात करें तो Vertebrates ऐसे एनिमल्स हैं जिनके अंदर वर्टिब्रल कॉलम मौजूद है, जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी मौजूद होती है। अब अगर हम फिश की बात करें, एम्फीबियंस की बात करें, रेप्टाइल्स की बात करें, बर्ड्स या मैमल, ये तमाम के तमाम Vertebrates हैं क्योंकि इन तमाम एनिमल ग्रुप्स के अंदर रीढ़ की हड्डी मौजूद होती है। तो इस मॉड्यूल के अंदर हमने देखा कि एनिमल्स के अंदर तीन कैटेगरीज हैं। Chordates, Chordates के हमने कैरेक्टर्स देखे कि इनके अंदर नोटोकॉर्ड होता है, इनका डॉर्सल हॉलो नर्वस सिस्टम होता है, इनके अंदर फेरेंजियल स्लिट्स होती हैं, इनके अंदर थायराइड ग्लैंड मौजूद होता है और इनके अंदर पोस्ट एनल टेल मौजूद होती है। इसी तरीके से Invertebrates के बारे में हमने देखा कि invertebrate mostly soft bodied animals हैं। ये एनिमल किंगडम के अंदर इनकी जो कंट्रीब्यूशन है वो 97% से भी ज़्यादा है और इसके अंदर इकाइनोडर्म्स तक जो फाइलम्स हैं वो सारे Invertebrates के अंदर शामिल हैं, इनके अंदर रीढ़ की हड्डी मौजूद नहीं होती। जबकि जो Vertebrates हैं इनके अंदर वर्टिब्रल कॉलम या रीढ़ की हड्डी मौजूद है और इसकी एग्जांपल्स के अंदर फिश, एम्फीबियन, रेप्टाइल, बर्ड्स और मैमल शामिल हैं।